वेजिस्ट्रेशन के बिना रेजिस्ट्रेशन नहीं होगा अकल यही स्लोगन आप लोग चैन्ट करें यह मांग पर भी आप लोग क्या आड़े हुए है इसको लेकल कुछ बात्चीत हुए हैं लोग कंटिने से अचाटी को यहीं बोल रहे हैं कि बातचीत करने के लिए नॉर्मल सी लाने के लिए भी हमें ऐसा एक वाइस चाहिए जो एक नया शुरूआत हो हम लोगों के लिए लेकिन वह चीज अभी तक नहीं हो पा रहे हैं तो हमने एकदम अपना बात रखी है में चा अचाटी मिनिस्टर थे आपके लाग यह मोनली मनौर जोसी उन्हें उन्हें बोला है कि यह वाइस सांसलर बिल्कुल भी कंपिटेंट नहीं है बातचीत करने के लिए और उन्वेस्टिक और रन करने के लिए और आप आज जो मारा जो में एजनडा था हमने अचाटी मिनिस तरह का इन्वार्मेंट देना जरूरी है और वो सारी चीजें वो सारी कबिलियत इस वाइस संसर के फिल अंदर फिलहाल नहीं है इसलिए हम लोग एक नए वाइस संसर की मांग करते हैं कि जो कम से कम इस्टुएंट के मुद्दों को समझ सके उसके साथ ये सारी चीजें जाली है जो सस्पेक्ट बनाएं उसमें फिर से आपकी फोटो भी रिलीस करी है क्या कहीं देखिए अब दिली पुलिस की बात है वो अपना कारवाई करना चाहते हैं लेकिन मेरे पास भी मेरे एविदेंस है कि कि इस तरीके से मेरे उपर हमला हुई है और फोटोग्राफ आ रोले से कामरा बंद कर दिये गए और अब ये प्रशासन इक बात हमने एचारडी को बता है कि इसमें प्रशासन का रोल है जब तक के वीसी रिमूव नहीं होता है हमारे प्रशासन के उबर विजिटर की इंक्वाईरी नहीं बढ़ती है ये इंजस्टिस हमारे जस्टिस हम लोग के ऊपर ही ठीगरा फोडने का इस हिंसा का इसातन की हमले का और यह एकदम शड़नाक है जैसा कि आप बोल लें कि इसी के सर पर खुद एक रोट पड़ा हुआ है जो मार खाय हुए लोग है वह में आके नेकोसिशन कर रहा है इस टाइम पर में जूज रही थे अपने कि कैसे यूनिवसिटी को बचाया जाए मैं बार-बार यह बोल रही हुँ जेन यूसू के रिप्रेजेंटरिफ होने के नाते कि किसी भी तरीके का वाइलेंस इस खंडेमेबल और यह बात हम चारों ने बार-बार कैंपस के अंदर रखा था और इस टाइम पे अगर दिल्ल आना चाहिए नडाटने के लिए कि वो शॉस्पेक्ट है और यूट रही है क्या ट graphics है कि फूर्ट्रे इस में आूइन घुवी साथ, करेंवे अवलो थैयलोग से फ्लिल्स की से कहले थियलोग गना मेछ नहुंखन अट भीर और जिल मैं वेन ओ स्लिल्स कर देलोग में जायलोग मेंगे सुप में भी पytic प्लिल्स के ऑन्यूत थैयलोग डिलकाश टेंग लागा टेयलोग का उस घरकश टीजाब कि अपिर देख आपट प्रॉमाया धूम्टिछ कहते नहीं हुआ में हमारा हुआी टुन कर फिर तो पहां जब में पहर इक कॉंसलिया ज्याहिए फर खेंगा अपूर्ण क कॉंसलिट फिर एक फिर अफ जालत यू क्वें कहते प्रॉटा टुम्ट अपर नेजि़ पहल बुट पूरी दुनिया ने देखा कि आप लोग के साथ क्या हुआ लेकिन एड्मिनिस्टेशन बार-बार ये कह रहा है कि उससे पहले जब सर्वर तोड़े गे उसमें आपके या आपके सहयोग्यों का हात है इसको आप लोग कैसे रिस्पॉंड करें देखिए बार-बार बोल रहे ह हमारे पास CCTV फूटेज नहीं है लेकिन नौर्थ गेट में रहता है सर्वर नौर्थ गेट में नहीं तो क्लाउड में सेव हो जाता है फूटेश तो गेट का जो विजूल से जहां पर हमें भी पता है किसने लीट किया था मॉप को तो उत सारे वीडियो वाइस चैंसलर खू अब आप गेटित कर रहा है तो आप देखे पूरे देश नहीं आप कर रहा है कष्मीर से लेकर के उतर प्रदिस लेकर लिकर विजरास तक और वह जह करते हैं कि स्टुट्बंकिया है सवाल उन्से पूछना चाश्य यह कि सबको पता है इसमें इंट इन्टर्नेट को बंग अच्छाई एक सवाल और सर्कुलर अभी इन लोग की तरफ से आ जागा तो क्या सर्कुलर में क्या वो बाते होंगी जिसको हम देखकर कह सकते हैं कि आप लोग का स्ट्राइक कॉल अफ हो गए देखिए अभी हमें सर्कुलर आएगा उसकी नहीं देखेंगे आएगा किस तरीक करते हैं कि आएगा पूलिज था प्लाइब को स्ट्राइब करें अच्छाई प्राहिए वह कि आएट जिसके प्लेश तरीक चाहँ आँगा बूड़ अंब हार इन आजिसको हमें सब्सक्राइब को फो चैन्ट अजन में में संब्सक्ति आटारा इस इनैटार फेचान टीफ the investigation will be done and I have full faith in the law and order of this country that there will be a very fair and I don't fear anything because I have not done anything wrong so I have full faith in the law and order of this country that it will be in a very justified position and I will get the justice of what has happened to me and not a single F.I.R. अभी तक मेरा जो कंपले ने उसको F.I.R. में नहीं तर्न कया गया, ये जानले वा हमला नहीं है लेकिन कुछ वीडियो में कहीं पर में देखी हूँ, that is a suspect of doing something I just want to know, is the law and order of this country working in a way दिल्ली कुलिस क्यों बायसतरी किसे काम कर रहा है मुझे ये जानना है कि मेरे उपर ये जानलेवा हमला हमला नहीं है लेकिन किसी एक वीडियो में मैं दिखती हूँ, कुछ नहीं मैं JNU Students Union की representative हूँ, हम लोग चार JNU Students Union की representative है कहीं पर campus में emergency होता है, जहां पर security नहीं होता है हम दोर के पहुंचते students के SOS calls पे तो क्या हमारा campus के अंदर कहीं पर पहुंचना, security reasons के वज़े से गुना है मैं ये पूछना चाहती हूँ क्या ये बता देता है कि वहां पर वो कर रहे थे, उनके पास क्या evidence है डेली पुलिस ये क्यों नहीं release करता है कि क्या evidence है जिसके वज़े से वो suspect कर रहे उनके पास कोई evidence नहीं है, जो एक evidence मीडिया में चलाता है वो हमें भी पता है उसका clarification में बार बार देच चुकी है क्या आज ये नू स्टूइंट्स यून रिप्रेजेटरी जब हम लोग दोनों रोक रहे थे एक दिन एक सकफिल सतीश को मारा गया मेरे सामने तो क्या कल आप उसका चेहरा गोल करके बोल दोगी ये suspect है उस चीज में? नहीं, he is doing his responsibility as the general secretary, he is doing the responsibility as the vice president and the joint secretary I am doing my responsibility to reach at the place to save my students as the president Am I wrong in that way? आपका security कहा रहता है? हमें क्यों पॉछना पढ़ना पढता है? आपके security क्या कर रहे थे? साइक्लोप्स कहा था वहाँ पे? स्टूरेंस वहाँ पे साइक्लोप्स को क्यों contact नहीं कर पाए? उन्हें हमें क्यों call करना पढ़ा? जल्द से जल्द की नहीं होईशी आप आईए, आप आईए, सतीश आप आईए, साकित आप आईए, दानिश आप आईए उनको ये क्यों करना पढ़ रहे है? अगर आपका security इतना tight है तो आपको ये तो करना ही नहीं पढ़ेगा ना? आपके hostel में, कोईना hostel में लड़के घुस कैसे गए? अगर आपका security इतना strong था, तो कोईना hostel जो एक women's hostel है, उसमें security रात के शाम के 7 बजे, 7 बजे के बाद, जो भी मास थे, वो घुस कैसे गए? जहां पे भी हुआ है, वो घुस कैसे गए हैं, और कर कैसे रहे हैं, प्रेजन में आपके. अगर प्रेजन को चार और पांच तारीक आप देखे, होस्टल में ने अटेना साइन ने किया है, दो दिन से कैमपस से हमारे सेक्रिट अगाया गहा है, उसके बाद, जब हम पूलिस को काल करते, अगर उशी, अगर वो अटाइक करने गई, तो तीन बजे क्यों को मेसेज कर के बेश्टी कि एक असेलेंट और मॉब का ग्रूब जो है चेहरे पर कपड़ा बानके डंडा लेके जमा हो गया है अगर उसको अटेक करना होता है और स्यर्स एथा बात है आप सुचिए हम लोग पूले से बार में कोण पर से बार बार तोड़ा जा रहा है बार बार उपर से ओरर आके हमारे ही ऊपर इसका थीग्रा फोटनेक को कोई किया जा रहा है अगर मीडिया रिपोर्ट देखेंगे तो कौन आज जेनियो के प्रशासन का अंडर कौन कॉल ले रहा है कौन सी मिनिस्ट्री देशी कॉल ले रही है आपको सबको पता है प्रिंट का रिपोर्ट पढ़ ले जाए आप समझ लेजेगा अगर वह बात देखा जेनियो प्रशासन पे अब तक ये प्रशासन ने क्यों नहीं माना आप से मिलती है ये इंप्यूनिटी ये पांच तारीक के शाम में दिल्ली पूलीस दो घंटा क्यों बाहर बैटरी किसके और बाहर बैटरी अंदर क्यों नहीं आरी ती जब हम लोग फ अगर बैटरी के लिए एक प्रेम करते कहानी को वह दो घंटे कहा थी जब आल्रडी बताया गया था आशिक दवारा कि यहां पे कुछ लोग घूमरें केंदर दो घंटे से पुलीस कहानी को थी जब वाइलेंस हो रहा था एक घंटे तक कैंपस के अंदर तो पुलीस बाहर में क्या कर रहेती हो उसको इंफोर्मेशन था साइक्लोप्स का गार दो दिन से साइन अटेंडेंस क्यों नहीं कर रहा था कि वो कैंपस के अंदर मौजूद है वो वीसी ये सब एक प्लान तरीक करके लोगों को बस बर्गलाता है कि आइस देखो एक साब ये फोटो आया है इसमें सामील सारा चीज इस पर डाल दो ऐसा नहीं होता है एक फोटो के लावा आप इसका कोई फोटो देखा थे जहांप यह वालेंस कर लिए जहांप इसका फेस बंद है लाठी है इसके डंड पुलिस के पास सारा रिपोर्टर वीडियो भी हैं फुटेश भी आज तक डेली पूलीस उस एक को भी आरेस नहीं किया है तो वीह मिले से क्या पढ़ी डिके है से क्या पए पर RAW